So guys welcome to new video और आज की वीडियो में हम बात करेंगे फ्लिपकार्ट पर Brand Approval कैसे लेते हैं न्यू मेथड से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरी चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज मेरी चैनल को SUBSCRIBE कर दो और उस बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दो, क्योंकि मैं जब भी अपनी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगी। सो गाइस एक चीज बताता हूं आपको, फ्लिपकार्ट बहुत स्ट्रिक्ट हो गया अपने अप्रूवल के सिस्टम में। और मैंने एक वीडियो भी बनाई थी Brand Approval के रिलेटेड, जिसमें मैंने बताया था कि आप डायरेक्टली अप्लाई के बटन पे क्लिक करके आपको डायरेक्टली अप्रूवल मिल जाएगा। तो उस वीडियो में मुझे बहुत सारे कमेंट्स ऐसे आए कि अप्रूवल नहीं मिल रहा है हमको अभी, और Instagram पे भी बहुत सारे मैसेजेस आए कि भाई अप्रूवल नहीं मिल रहा है हमको अभी। तो गाइज और एक चीज़ बता दूं आपको, फ्लिपकार्ट में कुछ कैटेगरीज ऐसी है जिसमें आपको ट्रेडमार्क या फिर ब्रांड ऑथोराइजेशन लेटर अपलोड करना मैंडेटरी है, और कुछ कैटेगरीज ऐसी है जिसमें आपको MRP label, brand logo, product images या फिर बोल सकते हो पैकिंग इमेजेस, इसमें से कुछ भी एक अपलोड करोगे तो भी आपको अप्रूवल मिल जाएगा। तो चलिए अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे मैं आपको बता देता हूँ कि न्यू मेथड से कैसे अप्रूवल लेते हैं। तो चलिए अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे।
सो गाइस हम आ चुके हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो चलिए मैं अभी आपको बता देता हूँ कि अप्रूवल लेते कैसे है। तो सबसे पहले आपको अपनी कैटेगरी फाइंड कर लेनी कि आपको कौन सी कैटेगरी में अप्रूवल लेना है। तो सपोज़ मेरे को हेयर स्ट्रेटनर के अंदर अप्रूवल लेना है तो मैं कोई भी हेयर स्ट्रेटनर ले रहा हूँ और मैं अपनी कैटेगरी फाइंड कर रहा हूँ। तो सपोज़ मेरे को ये कैटेगरी में लिस्टिंग करनी है तो मैं यहाँ पे सिंपली ऐड लिस्टिंग पे दबाऊंगा, ऐड न्यू लिस्टिंग पे, और मैं यहाँ पे अपना वो कोड पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पे सर्च करूँगा, आप देख सकते हो create a new hair straightener. मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे अपनी ब्रांड नेम डाल देता हूँ मेरे को जिसके अंदर अप्रूवल चाहिए। सपोज़ मैं यहाँ पे do dance लिखता हूँ, मेरे को इस चीज़ के अंदर अप्रूवल चाहिए तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ चेक ब्रांड है या नहीं। आपको यहाँ पे अपनी ब्रांड नेम डालने, ये नहीं डालना है। तो यहाँ पे देखो लिखा है do dance please apply for an approval to sell under this brand. तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है अप्लाई फॉर Brand Approval. और यहाँ पे आप देख सकते हो ये सब चीज़ें पहले वो लोग ने डाल के रखी है कि ब्रांड नेम क्या है। आप ये सब फिलअप नहीं करोगे तो भी चलेगा, ऐसा नहीं है कि आपको ये फिलअप करना ही है। और आपको यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे बता रहा है कि आपको इन चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ें अपलोड करनी है। ट्रेडमार्क, ब्रांड ऑथोराइजेशन, ये दोनों चीज़ें नहीं है हमारे पास। या फिर आप अपलोड कर सकते हो प्रोडक्ट की image, packing image, brand logo या फिर एमआरपी लेबल। आप इन चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ें अपलोड करके आप Brand Approval ले सकते हो। तो मैं आपको गाइज रिकमेंड करूंगा कि आप एमआरपी लेबल के लिए जाइए। एमआरपी लेबल आपको क्रिएट करना पड़ेगा, मैं दिखा रहा हूँ कि आपको कैसे क्रिएट करना है। प्रोडक्ट इमेज में क्या करना है, आपको डायरेक्टली अपनी प्रोडक्ट की जो इमेज है वो डायरेक्टली आपको अपलोड कर देनी है। पैकिंग इमेज में आपको पैकिंग की इमेज अपलोड करनी है। ब्रांड लोगो में आपका ब्रांड का जो लोगो है वो अपलोड करना है। और एमआरपी लेबल में आपको एमआरपी लेबल जहाँ पे लगाया प्रोडक्ट पे वो आपको अपलोड कर देनी है। जैसे आप अपलोड करोगे आपको यहाँ पे सिलेक्शन करनी है कि आप कौन सी चीज़ें अपलोड कर रहे हो। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि एमआरपी लेबल को क्रिएट कैसे करते हैं। तो मैंने यहाँ पे पहले से क्रिएट करके रखा है, आप देख लीजिए ये डिज़ाइन। देखो यहाँ पे अपना प्रोडक्ट नेम डालना है, यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे लिख देना है प्रोडक्ट नेम।
और आपको यहाँ पर अपना प्रोडक्ट नेम डालना है, फिर एमआरपी डालनी है, फिर मैन्युफैक्चरिंग नेम, मैन्युफैक्चरिंग डेट और मैन्युफैक्चरिंग एड्रेस। अगर आपको ये कंटेंट चाहिए तो आप मेरी वेबसाइट पे जाके भी ये कंटेंट डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो और वहाँ पे जाके ये कंटेंट ले सकते हो। तो गाइज़ और एक चीज़ बता दूँ, ये जो एमआरपी लेबल है आपको प्रिंट कैसे करना है, आपको नॉर्मल पेपर में प्रिंट नहीं करना है, आपको स्टिकी लेबल्स में प्रिंट करना है, वही अच्छे से होगा और अच्छे से दिखेगा भी। आपको स्टिकी लेबल्स में प्रिंट करना है। और अगर आपको स्टिकी लेबल्स परचेस करने हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है, आप वहाँ पे जाके परचेस कर सकते हो। तो चलिए हम स्टिकी लेबल को प्रिंट करते हैं और स्टिक कर देते हैं अपनी प्रोडक्ट के अंदर।
सो गाइस हमारा जो लेबल था वो मैंने रेडी कर दिया है, सैंपल लेबल है और डायरेक्टली मैं प्रिंट कर रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हो मैंने कैनन का L B P two nine double zero लेके रखा है और मैं यहाँ पे सिंपली प्रिंट पे क्लिक कर देता हूँ। गाइस और एक चीज़ बता दूँ आपको, आप डायरेक्टली प्रोडक्ट की इमेज भी सबमिट कर सकते हो, पर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एमआरपी लेबल के लिए जाइए, क्योंकि अगर आप प्रोडक्ट की इमेज सबमिट करोगे तो कुछ प्रॉब्लम होगी तो आपका अप्रूवल रिजेक्ट हो सकता है। अगर आप एमआरपी सबमिट करोगे तो मैं डेफिनेटली बोलता हूँ आपका अप्रूवल रिजेक्ट नहीं होगा, डायरेक्टली अप्रूव्ड हो जाएगा। तो देखते अभी हमारी प्रिंट निकल रही है यहाँ पे, और आप देख सकते हो मेरी प्रिंट निकल चुकी है और आपको मैं दिखाता हूँ। अब देख लीजिए ये हमारी प्रिंट है और देखो यहाँ पे प्रोडक्ट नेम आ चुका है, एमआरपी आ चुकी है और मैन्युफैक्चरिंग नेम, डेट, एड्रेस सब कुछ लिख के कंप्लीट प्रिंट हो चुका है। अभी यहाँ पे हमको करना क्या है, बस इतना कट कर देना है, थोड़ा कट करके रखना है। और आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने स्टिकी लेबल्स में निकाला है, आप देख सकते हो, मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको। अब देख सकते हो मैंने ये स्टिकी लेबल्स में निकाली है प्रिंट। आपको सिंपली ऐसे लेबल स्टिक कर देना है। अगर आपकी प्रोडक्ट में पहले से एमआरपी लेबल दिया है तो कोई बात नहीं, आप सिंपली उसकी फ़ोटो खींच लीजिए और अपलोड कर दीजिए। तो मैं अभी इसकी फ़ोटो क्लिक कर लेता हूँ।
सो गाइज हमने प्रोडक्ट की इमेज क्लिक कर ली है और मैंने यहाँ पे अपलोड कर दी है अपनी प्रोडक्ट की जो एमआरपी लेबल की इमेज थी वो मैंने यहाँ पे अपलोड कर दी है। और आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है एमआरपी इमेज, और जैसे आप एमआरपी इमेज पे क्लिक करते हो आपको सिंपली यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देना है। आपको 14 विद इन 48 आवर्स आपको अप्रूवल मिल जाएगा, गारंटीड के साथ मिल जाएगा। अगर कोई भी डाउट है गाइस आपको कि अप्रूवल नहीं मिल रहा है तो गाइस प्लीज़ कमेंट कर दीजिए कि भाई अप्रूवल नहीं मिल रहा है, या फिर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो भी आप कमेंट कर सकते हो नीचे, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई कर दूंगा। सो होप सो गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए मेरी चैनल को। तो चलिए गाइस नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।